दोस्तो आप लोगों पता होगा कि अभी के जामने में मार्केट में हमें जितने भी टीवी देखने को मिलता है उसमें से काफी ज़्यादा जो प्रॉपुल आड़े वो बॉडरलेस पैनल का टीवी का बहुत ही पॉपुल आड़े यानि जो borderless panel होते हैं या borderless TV होते हैं उसके अंदर जब भी कोई दिक्यात आ जाती है खास करके उसका backlight अगर खराब हो गया तो backlight को change करने के लिए हमें borderless panel को खोलना होता है और बहुत सरे technician के पास एदिक्यात आती है कि borderless panel को कैसे खोल जाता है इसका technique के बारे में नहीं पता होने के कारेण पैनल को तोड़ देते हैं इसलिए आज किस वीडियो के अंदर आपको पूरा 100% सेफली तरीके से अपके से एक फ्रेमलेस TV के अंदर से borderless panel को खोल सकते हो इस अच्छा TV technician बनना चाते हो खास करके LCD LED TV technician तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का है क्योंकि आगे आने वालों दिनों में आपको ज्यादा ता टिभी फ्रेमलेस यानि की borderless ही देखने को मिलेगे और आगर आपको फ्रेमलेस पैनल को कैसे खोला जाता है इस technique के बारे पैनल को खोलने का वो भी आप समाज लेजिए दोस्तों किसी भी borderless यानि फ्रेमलेस टीवी का पैनल को खोलने के लिए आपको सबसे पहले टीवी का जो पैनल का चारों कॉर्णर है ये आपको देखना परेगा उससे पहले फ्रेमलेस टीवी का नीचे के साइड एक supporting एक केस लगे होते हैं उसको केस को आपको खोलने के बाद आपको और भी आच्छे से देखना परेगा कि कौन सा साइड हमारा उचा या नीचा तो नहीं हुआ है तो इस चीज को देखने के बाद आगर आपको लगे कि हमारा जो हम पट्टी जो डालेंगे इसके पीछे जो supporting के तो यहां पर हम लोग इस्तेमाल करता हूँ इस टाइप का कार्ड को जो कि आपको जो mobile का screen होता है इस screen guard को लगाने के समाई इस टाइप का कार्ड जो मिलता है उसी सही काम बहुत है अच्छे तरीके से होते हैं तो हमने पहले से रिसाइड कर लिया था कि इस साइड से हम इस तो यह जो काम है ना यह काम पूरा पूरा आपको depend करेगा आपके experience आपका धरिय और आपके उपर अब जितना निकुत तरीके से आप करोगे उतना ही आच्छे से आपका काम हो पाएगा यहाँ पर अगर आप थोरा सभी आप अपने जो शरीर का तेज दिखाओगे या आप अपका सकती दिखाओगे ना उतना ही काम भी कर जाएगा और आपका panel टूर जाएगा इसलिए जितना आसान इसे और जितना हल के हातों से आपको यह काम को करना पड़ेगा धीरे-धीर आपको नीचे साइड में क्योंकि गाम लगे होते हैं तो गाम को cut करने के लिए हमें य एक बारे में नहीं होता है तो आपको 3 बार, 4 बार, 5 बार भी करना पड़ेगा यहाँ पे देखिये इधर तिघर यहाँ ताक आते आते हम truth में कुछ बूहार और भी अच्छे तरीके से हो पाएं तो जैसे कि मैं आप लोगों बता कि इस काम को आप जितना हलका हाथों से करोगे उतना ही आपका सेक्सरेट जादा रहेगा तो जो लोग निया निया जब भी इस काम को करने जाते हैं तो पैनल को तोरता ही तोरता है 100% तोरेगा ही तो उसके साथ हम लोग इस तरीके का जो एक्सप्रियेंस और जो काम जो करते रहेता हूं इसलिए जो हमड़ा एक्सप्रियेंस बढ़ जाता है तो जब अब भी इस प्रोकर्क से काम करोगे न तो कास्टोमर को पहले बता दीजेगा कि हम इसको खोलने जाएंगे तो तूटने का चंसिस रहेंगे तो हम इसका जिम मेंदर नहीं होंगे अगर टूट जाए तो अगर आप को कस्टोमर पर्मिसन दे तो नहीं अब कर सकते तो लेकिंत तो देखिए हमारा पैनल है वो पूरा का पूरा खुल चुका है इसको उठा के आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हमारा पैनल उठता है या नहीं अब हमारा पैनल जो है फ्रेम से अलग करने के बाद इस पैनल को उठा के अब हमें सेब जगा पर रखना पड़ेगा तो जिन लोगों को लग रहा है कि हमरा ये जो काम है ना कि जो पैनल और जो फ्रेम के साथ जो चिपका हुआ था वो मतलब बिरेक हुआ है कि नहीं इस चीज को दिखाने के लिए पैनल को मैं आपको उठा के दिखाता हूँ इसके लिए मैं साकर को इस्तमल करूंगा क्योंकि जब भी मैं कोई पैनल को खोलता हूँ या इधर से उधर करता हूँ तो इस टाइप का चीज को मैं इस्तमल करता हूँ अगर 32 इंच से ज़्यादा बढ़ा हुआ तो दो इस्तमल करता हूँ तो यह की मैं इस्तमल करता हूँ काफी बढ़ी तरीके से काम कर रहा है अगर आपको यह इस्तमल नहीं का ना आया तो आपके हाथ से गिर भी सकता है इसलिए बहुते समल के यह वाला चीज को इस्तमल करने होते हैं तो हम अपने एक प्रेम को यह पैनल को इस बॉक्स के अंदर सेफली तरीके से रख दिया और मैं आप इसको क्या करूंगा कि ढख के रख दूंगा जब भी कोई में बैकलाइट को रिपेर करने के लिए पैनल को खोलता हूँ न तो इसी के अंदर में अच्छे से शेफली जागा के रखता हूँ ताकि यह हमारा तूटने का खत्रा बग कर दीजेगा और इसी पूरगर के वीडियो आगे आने वालों दिनों में अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्स्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा और अगर आपके मन में इससे टॉपिक के लेकर कोई भी सुजावे या साबाल है तो नीचे कमेंड क पैनल को टीवी के अंदर फीट करने के लिए या सेट करने के लिए हमें कौन-कौन सा मैट्रियल्स की जोरुत पड़ीगे और उसका जो पैनल को लगाने के जो टेकनिक होता है ना वो टेकनिक क्या होता है तो इस वीडियो के लिए तो पक्का आप चैनल को सब्स्राइब कर के जुल रही है तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों हम फिर मिलें नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्दा बेस्ट